Hello students, welcome to ATP star Kota. Students, हम लोग लेके आ चुके हैं पेपर वन Inorganic chemistry के सॉल्यूशन। चलिए स्टार्ट कर देते हैं हम विद Inorganic Solutions. ठीक है, चलो। तो सबसे पहला जो हमें सवाल दे रखा है वो एमओटी से रिलेटेड है। For diatomic molecules the correct statements about the molecular orbitals formed by the overlap of two p z orbitals is और आर. तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स की जब भी बात होती है तो एमओटी हमें याद आती है। पहला बोला हुआ है sigma orbital has two total of two nodal planes. तो सिग्मा ऑर्बिटल बनता कैसे है? बेसिकली जो सिग्मा होगा वो बनेगा आपके पास में सेम, आप बोल सकते हो जब ऑर्बिटल्स जो होंगे वो सेम फेज में क्या करेंगे, इंटरफेरेंस शो करेंगे। तो यहाँ आ जाएगा प्लस, है ना, यानी कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जब होगा तब बात कर रहे हैं, प्लस और माइनस ये दोनों जुड़ेंगे और कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिल जाएगा, या माइनस माइनस और यहाँ पर आ जाएगा प्लस। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर नोडल प्लेन की, तो ये एक नोडल प्लेन और ये दूसरा नोडल प्लेन हमें देखने को मिल जाता है। तो जो पहला स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही दिया हुआ। नेक्स्ट हमारे पास आता है सिग्मा स्टार, यानी कि एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की बात कर रही है, तो वो है one node in XZ plane containing the molecular axis. चलिए, तो अगर हम बनाते हैं हमारे पास में जो सिग्मा स्टार होता है, अगर हम उसको बनाते हैं तो यहाँ पर कैसे बनेगा, ये फेज अपोजिट आएंगे, है ना, फेज क्या होगा, अपोजिट आएंगे, मतलब डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस देखने को मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से हमारे पास में ये प्लस, यहाँ आ जाएगा माइनस, और इसी तरीके से यहाँ पर आपके पास में आ जाएगा माइनस और यहाँ आ जाएगा प्लस, और एक नोडल प्लेन यहाँ पर जरूर होगा, लेकिन ये जो नोडल प्लेन है ये एक्स वाई प्लेन के अंदर प्रेजेंट होगा, एक्स जेड प्लेन के अंदर प्रेजेंट नहीं होगा, तो ये गलत हो जाता है। अगला दे रखा है pi orbital has one node in the plane which is perpendicular to the molecular axis and goes through the center of the molecule. तो अगर हम पाई बनाना चाहते हैं तो पाई कैसे बनेगा, बेसिकली हमारे को पाई बनाना है, मतलब बॉन्डिंग ही बनाना है, तो मतलब फेस क्या होना चाहिए, सेम, ये दोनों ओवरलैप करेंगे और इस तरीके से आपके पास में जो पाई है वो बन जाएगा, यहाँ प्लस और यहाँ पर माइनस। तो अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट बोला जा रहा है कि ये एक नोडल प्लेन होने वाला है, नहीं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी प्रेजेंट है। यहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी प्रेजेंट है तो ये नोडल प्लेन बिल्कुल भी नहीं होगा, इसका मतलब जो स्टेटमेंट है वो गलत हो जाता है। और पाई स्टार की अगर आप बात करते हैं तो पाई स्टार बेसिकली कैसे बनेगा, पाई स्टार आपके पास बनेगा अपोजिट फेज से, प्लस माइनस प्लस और माइनस। तो ये इस तरीके से आपके पास में कुछ अपोजिट फेज में ओवरलैप करेंगे, यहाँ आएगा माइनस प्लस प्लस और यहाँ आ जाएगा माइनस। ये आपके पास में दो नोडल प्लेन हमें देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से एक जो नोडल प्लेन होगा वो एक्स वाई प्लेन के अंदर लाई करेगा। तो ये हमारे पास में सही है, तो ए और डी इसके सही जवाब हो जाते हैं। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो मेटलर्जी से रिलेटेड है, electrochemical extraction of aluminium from bauxite ore involves. तो जब भी बात आती है मेटलर्जी की तो यहाँ पर बात करी गई है एल्यूमिनियम की।
सबसे पहला स्टेटमेंट है ऑप्शन ए जो बोलता है the reaction of Al2O3 with coke at temperature greater than 2500 degree Celsius. तो ये काम बिल्कुल ना करें, ये काम आप कभी भी नहीं करेंगे। और ऐसा क्यों? क्योंकि जैसे ही आप Al2O3 को रिएक्शन कराओगे कार्बन से, मतलब रिडक्शन करने की कोशिश करोगे कार्बन से, तो ये बेसिकली क्या करेगा, ये एक कार्बाइड बना लेगा जो हमारे काम का नहीं होता है। तो इसीलिए बोला जाता है हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल्स के लिए कभी भी कार्बन रिडक्शन का जो मेथड है उसको फॉलो नहीं करते हैं। तो जो ऑप्शन ए है वो गलत हो गया। The neutralization of aluminate solution by passing CO2 gas to precipitate hydrated alumina Al2O3.3H2O, तो ये one of the methods of concentration होता है फॉर बॉक्साइट ओर। ठीक है, तो जैसे बेयर्स प्रोसेस होता है हमारे पास, सर्पेक्स प्रोसेस होता है, हॉल्स प्रोसेस, ठीक है, तो बेयर्स और सर्पेक्स में से ही बेसिकली हमारे पास ये one of the chemical methods होता है, लीचिंग का प्रोसेस होता है for the concentration and this is actually true. ठीक है, तो ये बिल्कुल सत्य है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन बी सही है। That is solution of Al2O3 in hot, in hot aqueous NaOH, NaOH डाला जाता है Al2O3 के अंदर। Al2O3 being a amphoteric oxide ये रिएक्ट करेगा, एक कॉम्प्लेक्स बनाता है जो कि क्या होता है, सॉल्यूबल होता है। फिर उसको हम छान लेते हैं, गैंग पार्टिकल अलग हो जाते हैं और हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स है वो मिल जाता है सॉल्यूबल फॉर्म के अंदर, फिर उसको वापस से हम रिटेन कर लेते हैं। तो ये भी सही है। और लास्ट आ जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से related, electrolysis of Al2O3 mixed with cryolite Na3LF6 जो कि कंडक्टेंस बढ़ाने में काम आता है, ये देता है एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम कहां पर देता है, एल्यूमिनियम देता है कैथोड पर, और CO2 कहां पर देता है, CO2 देता है एनोड पर। तो ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट होता है। इसके साथ में कैल्शियम फ्लोराइड या फिर फ्लोरस्पार भी डाला जाता है ताकि मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाए। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं आंसर की, तो आंसर आ जाएंगे बी, सी और डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रीटमेंट ऑफ गैलेना। कहीं ना कहीं मेटलर्जी का इस्तेमाल करना ही था, ठीक। तो गैलेना बेसिकली सिंपल सा नाम है, मतलब याद रहता है मैक्सिमम को। बोला जा रहा है HNO3 के साथ प्रोड्यूस करता है एक गैस दैट इज, चलो तो पहले रिएक्शन लिखते हैं। तो PbS plus HNO3 ये रिएक्ट करेगा और देगा PbNO3 whole twice plus sulphur plus साथ ही साथ में NO। तो यहां पर हमें जो गैस मिलती है वो कौन सी होती है, NO होती है। NO अगर आप बात करते हो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स के सम की, तो 7 प्लस 8 तो कितने हो गए 15, यानी कि ये एक ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है ना, ये 15 है, 18 में समझ लेना, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है। तो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज होने की वजह से क्या हो जाएगी, पैरामैग्नेटिक हो जाएगी। साथ ही साथ में ये नेचर के अंदर न्यूट्रल होती है। NO, N2 और CO बहुत बार आपको बताया जाता है, NO, N2 और CO याद रख लो, ठीक। तो पहला हो जाएगा पैरामैग्नेटिक, ऑप्शन ए सही। बेंटिन ज्योमेट्री नहीं हो सकती, कम से कम 3 एटम चाहिए थे बेंटिन ज्योमेट्री बनाने के लिए, ठीक। तो ये गलत हो गया। ये है कि एसिडिक ऑक्साइड नहीं है, और साथ ही साथ में ये एक कलरलेस गैस भी होती है। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन डी हमारे पास इस सवाल के हो जाएंगे सही आंसर, ठीक। चलो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट आपको दे रखा है एस ब्लॉक के यहाँ से, मतलब ये बेसिकली एस ब्लॉक से ही दिया हुआ है, एस ब्लॉक और हाइड्रोजन से। List one contains compounds and list second contains reactions. तो सबसे पहले हमें बनाना है एच टू ओ टू। तो भाई कहीं का भी परऑक्साइड ले लो, उसका हाइड्रोलिसिस कर दो या फिर एसिड से रिएक्शन करा दो, एच टू ओ टू मिल जाएगा। तो भाई ये रहे आपके पास परऑक्साइड, ये रहे आपके पास परऑक्साइड। तो सबसे पहले अगर आप बहुत फेमस रिएक्शन जो एनसीईआरटी में भी मेंशन है वो हो जाती है आपके पास में BaO2 को ले लिया जाता है किसके साथ में, एच टू एस ओ फोर के साथ में, और बना लिया जाता है क्या, एच टू ओ टू। ठीक, तो फर्स्ट के लिए हमारे पास में जो सही होने वाला है वो हो जाएगा Q। फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाना है। ये अगर आपने देखा हो तो ये हार्डनेस के अंदर एक रिएक्शन होती है, टेम्परेरी हार्डनेस हटाने के लिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डाला जाता है। तो यहां से आपको क्या क्या मिलता है, यहां से आपको मिलता है M G O H whole twice plus calcium carbonate का प्रेसिपिटेट। तो दोनों के ही प्रेसिपिटेट मिलते हैं। और एक और तरीका है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाने का, और वो हो जाता है आर के अंदर। यहां से भी हमें M G O H whole twice ही मिलने वाला है। ठीक है, तो यहां से हमारे पास M G O H whole twice मिलेगा। तो सेकंड के लिए हम रख देते हैं आर, क्यों, क्योंकि फोर्थ के लिए हम लोग रखेंगे पी। ठीक है, फोर्थ के लिए हम लोग क्या रखेंगे, फोर्थ के लिए हम लोग पी रखेंगे, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं दे रखा है। तो ये आ गया पी। BaCl2 बनाना है, BaO2 ले लो और HCl डाल दो, परऑक्साइड तो मिलेगा, साथ ही साथ में BaCl2 भी मिल जाएगा। तो QRSP हमारे पास आंसर आ जाएगा और QRSP answer हो जाएगा हमारे पास में ऑप्शन डी। ठीक, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था और ये हाइड्रोजन से था, इनफैक्ट ये पूरा एनसीईआरटी बेस्ड ही था। ठीक है, तो इसमें आपको कुछ नया नहीं पढ़ना था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास पेपर वन का, वो रिलेटेड है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से। तो यहाँ पर लिस्ट वन दे रखी है जहां मेटल स्पीशीज है और लिस्ट सेकंड के अंदर उनकी प्रॉपर्टीज है। तो अगर हम कॉम्प्लेक्सेस की बात करते हैं तो क्रोमियम यहाँ पर plus two, ruthenium plus four, chromium यहाँ पर अगेन प्लस टू और आयरन भी यहाँ पर प्लस टू। कॉन्फ़िगरेशन की बात कर लेते हैं भाई, तो यहाँ पर भी डी फोर, ये भी डी फोर, ये भी आपके पास में डी फोर होता है और ये होता है आपके पास में डी सिक्स। ठीक, साइनाइड एक एस एफ एल है, सी एल, क्योंकि ruthenium basically four D series से बिलोंग करता है तो यहाँ पर हर एक लिगेंड एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह काम करेगा, मतलब पेयरिंग होगी। तो यहाँ पर इन दोनों के केस में ही टी टू जी के अंदर इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे। तो फर्स्ट के लिए आ जाएगा पी और सेकंड के लिए भी आ जाएगा पी। दोनों के लिए जो पी है वो कॉमन होगा। इनफैक्ट अगर आप बात करते हो डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन की, तो डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास में कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर ये होता है आपके पास में डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन, जहां पर टी टू जी के अंदर चार इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाते हैं। तो टी टू जी के अंदर हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन है, चार। तो इनफैक्ट यहाँ पर भी आपके पास जो ऑप्शन पी है वो अवेलेबल हो जाएगा। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर म्यू की। तो 4.9 बोहर्स मैग्नेटॉन का मतलब होता है कि भैया अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो अगर आप टी टू जी की बात कर रहे हो तो टी टू जी में दो ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। तो पहले दोनों में दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, हाँ अगर आप ऑप्शन थर्ड देखते हो तो यहाँ हमें चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाएंगे, तो इसके लिए बेटा चला जाएगा Q। और लास्ट में अगर आप D6 देखते हो तो देखो D6 में एक, दो, तीन और चार, यहां पर भी हमें चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाते हैं। तो यहां आ जाएगा आपके पास P और Q इसके लिए भी, और P आ जाएगा आपके पास बाकी सबके लिए। अच्छा, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स कहां पर मिलेंगे? जहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड प्रेजेंट होगा। तो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स आ जाएगा आपके पास में आर के केस में, मतलब फर्स्ट के केस में आर, और सेकंड के केस में भी हमारे पास में क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा। अच्छा, एक और है metal ion in plus four oxidation state, तो ये सिर्फ एक ही ऑप्शन के साथ जाएगा जो कि हो जाएगा एस, मतलब सेकंड के साथ ही जाएगा। इसके अलावा डी फोर स्पीसीज की बात करें तो ये तीनों ही डी फोर है, तो टी यहां पर भी आएगा, टी यहां पर भी आएगा और टी यहां पर भी हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्यू एंड टी हो गया हमारे पास में, प्लस फोर हो गया, आ, आपके पास डी फोर स्पीशीज हो गई, तो क्यू और टी हो गया। क्यू और टी वाला हमारे पास में सिर्फ एक ही ऑप्शन देखने को मिल रहा है, वो कौन सा है, थर्ड। तो आपके पास में जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक, तो अगर आप सिर्फ ऑप्शन थर्ड का भी निकाल लेते क्यू और टी, तो उससे भी आपका आंसर आ जाता। तो ये हो जाता हमारे पास में पेपर वन का Inorganic chemistry का एनालिसिस। ज्यादा टफर साइड पे नहीं था, बहुत सिंपल सिंपल सी और बहुत ईजी ईजी चीजें पूछी गई थी। S block and hydrogen again recommend किया जाता है कि एनसीईआरटी आप बहुत अच्छे से देखें, हार्डनेस से ऊपर ही, इससे पहले वाली जो मैचिंग लिस्ट थी वो हार्डनेस के ऊपर ही बेस्ड थी। ठीक, तो चलिए मिलते हैं हम लोग अब सेकंड पेपर के एनालिसिस पर।